आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में अट्ठासी लोकसभा सीटों पर करीब साठ फीसदी से ज्यादा हुआ मतदान। प्रदेश में अट्ठावन प्रतिशत वोट डाले गए। लोकसभा चुनाव के चौथे और प्रदेश के लिए अंतिम चरण में जांच के बाद आठ लोकसभा क्षेत्रों में नब्बे उम्मीदवारों के नामांकन पत्र पाए गए वैध। राज्य में अब सभी दल तीसरे और चौथे चरण के चुनाव में लगा रहे हैं पूरा जोर। और आईपीएल क्रिकेट में पंजाब किंग्स ने हासिल किया रिकॉर्ड लक्ष्य, कोलकाता नाइट राइडर्स को आठ विकेट से हराया। अब समाचार विस्तार से। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में करीब साठ दशमलव नौ छह प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया। इस चरण में अट्ठासी लोकसभा सीटों पर वोट डाले गए। मतदान शांतिपूर्ण रहा और गर्मी की लहर के बावजूद विभिन्न क्षेत्रों के मतदाताओं ने इसमें उत्साहपूर्वक भाग लिया। तेरह राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के मतदाताओं ने वोट डाले। निर्वाचन आयोग ने कहा है कि कानून व्यवस्था बनाए रखने के कड़े सुरक्षा उपायों से मतदाताओं ने भयमुक्त माहौल में मतदान किया। दूसरे चरण में जिन प्रमुख उम्मीदवारों के राजनीतिक भाग्य का फैसला ईवीएम में दर्ज हुआ, उनमें केरल के वायनाड से कांग्रेस नेता राहुल गांधी, कांग्रेस नेता शशि थरूर, बेंगलुरू दक्षिण से भारतीय जनता पार्टी के तेजस्वी सूर्या, मथुरा से भाजपा उम्मीदवार हेमा मालिनी और मेरठ से भाजपा के अरुण गोविल शामिल हैं। प्रदेश में लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में कल छह लोकसभा सीटों पर अट्ठावन दशमलव दो छह प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया। ये 2019 में हुए लोकसभा चुनावों की तुलना में करीब नौ फीसदी कम है। होशंगाबाद में सबसे ज्यादा छियासठ दशमलव सात दो फीसदी मतदान हुआ, जबकि रीवा में सबसे कम उनचास दशमलव चार चार प्रतिशत मतदान हुआ। दमोह में छप्पन दशमलव तीन तीन, खजुराहो में छप्पन दशमलव नौ एक, सतना में इकसठ दशमलव तीन तीन और टीकमगढ़ में उनसठ दशमलव दो तीन फीसदी मतदान हुआ। लोकसभा चुनाव के चौथे और प्रदेश के लिए अंतिम चरण में आठ लोकसभा क्षेत्रों में नब्बे उम्मीदवारों के नामांकन पत्र जांच के बाद वैध पाए गए, जबकि कुल ग्यारह नामांकन पत्र अस्वीकृत किए गए। नामांकन पत्र भर चुके सोमवार उनतीस अप्रैल तक अपने नाम वापस ले सकेंगे। चौथे चरण के लिए तेरह मई को मतदान होगा। सभी चरणों में हुए मतदान की मतगणना चार जून को होगी। चौथे चरण में देवास और उज्जैन में नौ नौ, मंदसौर और धार में आठ आठ, रतलाम में तेरह, इंदौर में तेईस, खरगोन में छह और खंडवा में चौदह उम्मीदवारों के नामांकन पत्र जांच के बाद वैध पाए गए हैं।
प्रदेश में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए चौतरफा प्रयास किए जा रहे हैं। इंदौर के सभी महाविद्यालयों में छात्रों को मतदान के अधिकार का महत्व समझाते हुए मतदान करने का संकल्प ऑनलाइन गूगल फॉर्म से भरवाए जा रहे हैं। वहीं भारत निर्वाचन आयोग द्वारा नियुक्त प्रेक्षक गणों ने संयुक्त बैठक ली। शिवपुरी जिले में लोकसभा चुनाव को लेकर ग्वालियर संसदीय क्षेत्र में शामिल विधानसभा करेरा हेतु नियुक्त सामान्य प्रेक्षक कृष्णा आदित्य ने सिकंदरा स्थित एसएसटी नाके का निरीक्षण किया। खंडवा के पूनम चंद गुप्ता कॉलेज में नवीन मतदाताओं की कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में नवीन मतदाताओं द्वारा उत्साहपूर्वक मतदान करने का संकल्प लिया गया। राजगढ़ लोकसभा निर्वाचन के अंतर्गत आगरमालवा जिले के सुसनेर विधानसभा क्षेत्र में मतदान दलों को कल प्रशिक्षण दिया गया। रायसेन में पौष्टिक व्यंजन के साथ साथ लोकसभा में शत प्रतिशत मतदान किए जाने का संदेश दिया जा रहा है। जिले में मतदान प्रतिशत बढ़ाने में उत्कृष्ट कार्य करने वाले अधिकारियों, कर्मचारियों को प्रोत्साहित और सम्मानित किया जा रहा है। मुरैना जनपद पंचायत की ग्राम पंचायत जारह और नायकपुरा में प्रशासन ने ग्रामीणों की चौपाल लगाई और भयमुक्त होकर मतदान करने की अपील की। बैतूल में शिक्षकों द्वारा स्थानीय भाषा में नारे और रैली तथा बच्चों द्वारा गाँव में नाटक के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जा रहा है। गुना में जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर सत्येंद्र सिंह ने राजस्थान सीमा से सटे मतदान केन्द्रों और एसएसटी नाकों का निरीक्षण किया। प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी मध्य प्रदेश द्वारा लोकसभा चुनाव में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए जनता की आवाज आकाशवाणी के साथ नामक एक खास कार्यक्रम शुरू किया गया है। इसमें हम आम लोगों द्वारा मतदान के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं, जिससे अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हों। आप भी अपनी आवाज में मतदान के महत्व पर केंद्रित अधिकतम चालीस सेकेंड का एक बढ़िया सा वीडियो संदेश रिकॉर्ड करिए और हमारे WhatsApp number nine four zero six five two three zero three five पर अपने नाम और निवास स्थान के नाम के साथ भेज दीजिए। हम आपके संदेशों को प्रतिदिन समाचारों के साथ प्रसारित करेंगे और हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिए। आइए अब सुनते हैं नरसिंहपुर जिले से भगवान दास कोरी की ये अपील।
भारत के समस्त नागरिकों से अपील करता हूँ कि लोकसभा चुनाव 2024 में अपना अमूल्य मत अवश्य करें एवं दूसरे नव मतदाताओं को भी प्रेरित करें। धन्यवाद।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश में दो चरणों में कम मतदान को देखते हुए अब सभी दल तीसरे और चौथे चरण के चुनाव में ज्यादा जोर लगा रहे हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज शिवपुरी गुना, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा पन्ना और भोपाल, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान देवास, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया शिवपुरी और उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य भिंड, दतिया और ग्वालियर में प्रचार करेंगे।
उधर कांग्रेस के प्रचार की शुरुआत तीस अप्रैल को भिंड से राहुल गांधी करेंगे। श्री गांधी भिंड में कांग्रेस प्रत्याशी फूल सिंह बरैया के पक्ष में आमसभा करेंगे। इसके बाद दो मई को कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी मुरैना में आमसभा करेंगी। चौथे चरण की सीटों पर राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट का एक दौरा प्रस्तावित है। वहीं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी, पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव, पूर्व नेता प्रतिपक्ष डॉ गोविंद सिंह, उप नेता प्रतिपक्ष हेमंत कटारे आज भिंड, दतिया और ग्वालियर में संयुक्त रूप से प्रचार करेंगे। छतरपुर जिले के चंदला निवासी सेना के एक जवान शालिग्राम यादव का लेह लद्दाख में सड़क दुर्घटना में निधन हो गया था। कल शहीद जवान का पूर्ण सम्मान के साथ गृहग्राम में अंतिम संस्कार किया गया। शहीद शालिग्राम यादव को गार्ड ऑफ ऑनर से भी नवाजा गया। जवान शालिग्राम यादव छतरपुर जिले के सूरजपुर गांव के रहने वाले थे। वे लेह लद्दाख में जाट रेजिमेंट में पदस्थ थे। तेईस अप्रैल के दिन सेना का ट्रक खाई में गिर गया था, जिसमें शालिग्राम यादव भी ड्यूटी के दौरान शहीद हो गए थे। आईपीएल क्रिकेट में कल पंजाब किंग्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स को आठ विकेट से हरा दिया। कोलकाता के ईडन गार्डन्स में दो सौ बासठ रन का विशाल लक्ष्य हासिल करके उसने आईपीएल के इतिहास में सबसे बड़ा लक्ष्य हासिल कर रिकॉर्ड जीत दर्ज की। जॉनी बेयरस्टो के नाबाद शतक के दम पर पंजाब किंग्स ने 18 ओवर और चार गेंदों में दो विकेट पर दो सौ बासठ रन बना लिए। शशांक सिंह ने अड़सठ रन और प्रभसिमरन सिंह ने चौवन रन की पारी खेली। इससे पहले कोलकाता नाइट राइडर्स ने निर्धारित 20 ओवर में छह विकेट पर दो सौ इकसठ रन बनाए। आज दो मैच खेले जाएंगे। पहले मैच में दिन में साढ़े तीन बजे दिल्ली में दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला मुंबई इंडियंस से होगा, जबकि दूसरा मैच लखनऊ में लखनऊ सुपर जायंट्स और अंक तालिका में सबसे ऊपर स्थित राजस्थान रॉयल्स के बीच होगा। ये मैच शाम साढ़े सात बजे आरंभ होगा। प्रदेश के दो आश्रय खिलाड़ियों का भारतीय टीम में चयन किया गया। इनमें आश्रय अकादमी जबलपुर के खिलाड़ी कृतिका बिचपुरिया और अमित कुमार शामिल हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। इंदौर जिले में तेरह मई को होने वाले लोकसभा चुनाव के मतदान के लिए संपन्न हुए प्रशिक्षण कार्यक्रमों में बिना किसी कारण के अनुपस्थित रहे 208 अधिकारी और कर्मचारियों को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। डिंडौरी में कलेक्टर विकास मिश्रा ने कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में पेसा मोबिलाइजर और ब्लॉक अधिकारियों की बैठक ली। मंडला में जनपद पंचायत बिछिया के एक उपयंत्री को लोकायुक्त पुलिस ने तीस हजार रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा है। मुरैना में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर राकेश शर्मा ने विश्व मलेरिया दिवस के प्रचार प्रसार के लिए एक रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में अट्ठासी लोकसभा सीटों पर करीब साठ प्रतिशत से ज्यादा हुआ मतदान। प्रदेश में अट्ठावन प्रतिशत वोट डाले गए। लोकसभा चुनाव के चौथे और प्रदेश के लिए अंतिम चरण में जांच के बाद आठ लोकसभा क्षेत्रों में नब्बे उम्मीदवारों के नामांकन पत्र पाए गए वैध। राज्य में अब सभी दल तीसरे और चौथे चरण के चुनाव में लगा रहे हैं पूरा जोर। और आईपीएल क्रिकेट में पंजाब किंग्स ने हासिल किया रिकॉर्ड लक्ष्य, कोलकाता नाइट राइडर्स को आठ विकेट से हराया। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।